हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सातवें वेतन आयोग में जो काफ़ी टाइम से जो है फिटमेंट फैक्टर की बात की जा रही थी, और फिटमेंट फैक्टर में भी आप इंक्रीज़ के लिए काफ़ी टाइम से जो है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वेट कर रहे थे, जिसमें कि फिटमेंट फैक्टर जो है 2.57 से 3.68 की बात की जा रही है। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे क्या है लेटेस्ट अपडेट और किस तरीके से फिटमेंट फैक्टर के ऊपर अभी जो नया न्यूज़ आई है उसमें क्या-क्या पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको सीधे-सीधे जो न्यूज़पेपर में जो सभी बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल में आ रहा है उसका जो है आपको मैं वेबसाइट पे दिखाऊंगा, उसमें क्या-क्या पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। दोस्तों देख सकते हैं, ये है सीधे सीधे आप देख सकते हैं कि ये जी न्यूज़ का ही अपडेट है। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए unions have long been demanding for hiking. जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए जो यूनियन है वो काफ़ी टाइम से जो है 18,000 से जो मिनिमम पे है उसको अठारह हज़ार से 26,000 और फिटमेंट फैक्टर को जो है 2.57 से 3.68 टाइम्स करने की बात कर रहे हैं। और अभी जी बिजनेस सोर्सेज से अगर बात माने इनकी, अगर इनके न्यूज़ को माने तो उसके हिसाब से आप देख सकते हैं कि the fitment factor of central employees can be decided before the presentation of union budget. फरवरी 1 2022 को जो यूनियन बजट पेश किया जा रहा है उससे पहले डिसाइड किया जाएगा। और अगर सोर्सेज की बात माने, सूत्रों की बात माने, then the fitment factor of central government employees can get approval, क्योंकि इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है तो अभी अप्रूवल आ सकता है the union cabinet before the budget so that it can be included in the expenditure. तो इसको एक्सपेंडिचर में इंक्लूड किया जा सकता है। दोस्तों देख सकते हैं ये जी न्यूज़ के हवाले से आ रही है। और अगर गवर्नमेंट जो है makes announcement regarding the hike in fitment factor then their salary will be also increasing. जैसे ये 2.57 से 3.68 होता है तो मिनिमम सैलरी भी इंक्रीज़ कर जाएगी, क्योंकि फिटमेंट फैक्टर के फॉर्मूले से ही मल्टीप्लाई होता है। और आप देख सकते हैं कि जो मिनिमम पे है of central government employees will be hiked from 18,000 to 26,000. तो दोस्तों एक बड़ी खबर है जिसमें कि केंद्रीय कर्मचारियों के जो फिटमेंट फैक्टर है उसमें इंक्रीज़ करने की बात की गई है। इसके अलावा जो है मिनिमम पे को भी बढ़ाने की बात की गई है। दोस्तों ये था आज का important update 7th Pay Commission के अंदर। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.